हेलो एडिटर्स तो आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं इंस्टाग्राम रील पल ट्रेंडिंग बोडी ग्लो एफेक्ट के बारे में तो सबसे पर नो तुम ये वीडियो देख लो वैसे तो ये इफेक्ट PC में क्रियेट किया गया है बट हम इसे मोबाइल फोन से ही एडिट करेंगे वो भी केब कट में ये इफेक्ट अभी रील्स पर नया नया आया है तो आगे चलकर कुछ टाइम बाद ये बहुत तगड़ा वारल होने वाला है क्यूंकि ये बहुत ही सीखते हैं वो भी CapCut में CapCut VPN के बिना नहीं चलता तो VPN on कर लेना कोई सभी VPN connect कर सकते हो बट अगर मैं सजेस्ट करूँ तो Super VPN यूज करना कोई problem नहीं होगी ओके अब CapCut open कर लेते हैं and new project पे किलिक करके हम अपनी वीडियो को timeline पर add कर लेंगे तो मैं वीडियो high quality में shoot करनी और body को camera के पास ही रखना है जादा दूर मत जाना तब ये effect perfectly apply हो पाएगा so इस वीडियो में body glow effect apply करने वाला हूँ बहुत ही easy है बस द्यान से देखना सबसे पहले हमें इस वीडियो पे tap करना है फिर नीचे थोड़ा slide करेंगे तो यहाँ पे हमें duplicate का option दिखेगा उस पे click क तुम्हें remove background का option दिखेगा उस पे click करना फिर auto remove पे click करना तो इसका background automatic remove हो जाएगा मैं थोड़ा सा slide करके तुम्हें दिखा देता हूँ तो देख सकते हो overlay वाली वीडियो का background remove हो चुका है okay so इसे फिर से वापस वहीं पर कर देते हैं मैंना ये तुम्हें दिखाने के तो यहाँ पे तुम्हें graph का option दिखेगा फिर हमें इसमें जाना है तो यहाँ पे हमें white और RGB colors का option दिखेगा तो यहाँ पे हमें white वाले option पे ही रहना है और इस वाले point को slide करके कुछ इस तरह से यहाँ पर लेकर आएंगे बस इतना ही करना है तो देख सकते हो पूरी body जो थ देखेगा flash vibration इसे apply कर लेते हैं इसके बाद हमें object पे click करना है यहाँ से इस effect को overlay वाली वीडियो पे apply कर देंगे जिसमें हमने background को remove किया था ओके यह करने के बाद हमें यहाँ से adjust में जाना है और effect को थोड़ा सा adjust करना पड़ेगा जिससे यह effect perfectly apply हो सके तो सबसे पहले इसकी speed को zero कर देना है एक percent भी नहीं बलाना है यह सिर्फ zero ही रहेगा अब glow को भी थोड़ा कम कर देते हैं देख सकते हो यह बहुत ही जादा glow कर रहा है तो इसे हम कर देते हैं 8% अगर तुम्हें yellow effect जादा चाहिए तो atmosphere को यहाँ से 100% कर लेना इसके बाद range को भी कम कर देंगे इ यहाँ से slide करके select कर लेना तो मैं यहाँ से yellow color apply कर रहा हूँ ओके अब इस effect की duration को वीडियो के बराबर कर लेंगे उसके बाद इसे export कर लेते हैं तुम देख सकते हो हमारा final result बिल्कुल same उसी तरह का हमने edit किया है after effect वाली editing हमने अपने mobile में ही कर डाली झाली हमने में यहाँ में गाली आपको उत्री झाल झाल